अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Gulf Information YouTube channel पे। तो साथियों, आज के वीडियो में कतर से सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो पाकिस्तान और कतर। भाइयों, आप लोग पाकिस्तानी होंगे तो आपको पता चल ही गया होगा, पाकिस्तान में एक बहुत ही बड़ी दुर्घटना घटी है। पाकिस्तान में दोस्तों कराची शहर में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, जिसके वजह से वहाँ के बहुत सारे लोग मारे गए हैं और बहुत सारे लोग दोस्तों घायल बताए जा रहे हैं। वीडियो के पे दोस्तों जो फोटो आप देख रहे हो ये पाकिस्तानी पाकिस्तान कराची का दोस्तों ये फोटो आपको दिखाई दे रहा है। वहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से दोस्तों बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, जिसके वजह से काफ़ी लोग मारे गए। इसी को लेकर कतर की तरफ से कॉन्डेम किया गया, जैसे कि खबरों में आप पढ़ सकते हो, Qatar condemns bombing in Karachi Pakistan, यानी पाकिस्तान में जो ब्लास्ट हुआ है जिसके वजह से कतर की तरफ से दुख व्यक्त किया गया। अगली जो खबर आ रही है, Qatar Moto GP 2025 ticket now live. दोस्तों आप लोगों को मैंने लगभग दो चार महीना पहले बताया था कि कतर में एक बहुत ही अच्छा दोस्तों वहाँ पे इवेंट्स होने वाला है जिसका नाम है मोटो जीपी रेस। दोस्तों मोटो जीपी रेस आप लोगों ने वीडियोस वगैरह में, गेम्स वगैरह में बहुत सारा सुना होगा या देखा होगा। तो कतर में दोस्तों ये रेस जो है मोटो जीपी रेस दोस्तों होने वाला है लुसैल इंटरनेशनल सर्किट में 2025 में। तो दोस्तों ये जो स्टार्ट होने वाला उसकी टिकट की सेलिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो यदि आप कतर में अभी मौजूद हो, 2025 में रहने वाले हो, यदि आप मोटो जीपी रेस वगैरह देखना चाहते हो तो भाई रेस बहुत ही जल्दी जनवरी के महीने में शायद ये होगा, कंफर्म डेट मैं नहीं बता रहा हूँ। <clears throat> इसका टिकट का सेलिंग स्टार्ट हो चुका है। यदि आप लोग टिकट वगैरह खरीदना चाहते हो तो टिकट को खरीद सकते हो। अच्छी खासी दोस्तों टिकट रेट का महंगा बताया जा रहा है। अगली जो अपडेट आ रही है, M O E H E launch the tenth national robotic olympiad. दोस्तों कतर में कतर में एम ओ ई एच ई के तरफ से एक नया इवेंट्स ऑर्गेनाइज किया गया था जिसका नाम था टेंथ नेशनल रोबोटिक ओलंपियाड। यानी इस लगातार 10 सालों से नेशनल रोबोटिक ओलंपियाड का दोस्तों आयोजन किया जा रहा था। तो इस साल भी दोस्तों ये आयोजन किया गया, जिसमें से अलग अलग स्कूल के बच्चे, अलग अलग मुल्कों के बच्चे, सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट किए थे। दोस्तों इसमें क्या होता है कि साइंस टेक्नोलॉजी के बारे में दोस्तों दिखाना पड़ता है, एक तरह का ये कंपटीशन वगैरह होते हैं, स्कूली बच्चे सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, वो भी छोटे छोटे बच्चे। तो वीडियो के समय दोस्तों फोटो आप देख रहे हो, इतने छोटे बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों, Qatar charity launch new project in Ghana. Qatar charity के तरफ से दोस्तों एक नए प्रोजेक्ट पे वहां पे काम चालू किया गया है घाना में। दोस्तों घाना साउथ अफ्रीका में पड़ता है, आप लोगों को पता होगा, बहुत ही गरीब मुल्क, गरीब देश है। वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों जो फोटो आप देख रहे हो, जो बिल्डिंग्स वगैरह बनी हुई हैं, ये कतर चैरिटी के तरफ से घाना में बनाया जा रहा है ताकि लोगों को इससे कुछ फ़ायदा हो सके और रहने का इंतजाम दोस्तों हो सके। तो कतर चैरिटी की तरफ से लगातार दोस्तों ये सब काम जो है वो किया जाता है ताकि लोगों को मदद वहाँ पर किया जा सके। अगली खबर दोस्तों वो भी आ रही कतर चैरिटी की तरफ से, Qatar charity distribute food aid food flood victim in Niger. दोस्तों नाइजीरिया बहुत ही गरीब देश है, इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा और जानते भी होंगे। नाइजीरिया मुस्लिम देश है, बहुत ही छोटा सा अफ्रीकन कंट्री है।
तो कतर के तरफ से, कतर चैरिटी की तरफ से नाइजीरिया में वहाँ पे फ्लड आया था, तो इस फ्लड को देखते हुए दोस्तों वहाँ पे कतर चैरिटी की तरफ से फूड और सामान वगैरह डिस्ट्रीब्यूट किया गया, जैसा कि आप देख सकते हो। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे वहाँ बहुत सारी चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।